नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं महाभाग्य और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज पंचमी तिथि है और पंचमी तिथि का संबंध ज्ञान से होता है, विद्या से होता है, बुद्धि से होता है और maa saraswati से होता है। तो आज हम बात करेंगे कि maa saraswati की कृपा से जीवन की मुश्किलें कैसे दूर होंगी, कैसे आपको ज्ञान, विद्या और बुद्धि का वरदान मिलेगा। महाभाग्य में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। महाभाग्य में आज बात करेंगे क्या है maa saraswati की महिमा और क्या है मां का पूजा विधान, कैसे maa saraswati की पूजा से विद्या मिलेगी, एकाग्रता में लाभ होगा, कैसे maa saraswati की पूजा से अच्छी वाणी मिलेगी, मूक और बधिर लोगों को फायदा होगा, इस बारे में भी चर्चा करेंगे। तो बात आज maa saraswati की, भगवती सरस्वती की करेंगे और उनकी कृपा पाने के आसान तरीके आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के मंत्र पर। आज का मंत्र ज्ञान का सबसे बड़ा मंत्र है। मंत्र है ऐं ऐं। ये ज्ञान का मंत्र है। जैसे ईश्वर की कृपा का जो शब्द है, जो मंत्र है, वो ओम है, वैसे ही दुनिया का सारा ज्ञान, सारी शक्ति, सारी ऊर्जा बुद्धि से संबंधित, ज्ञान से संबंधित जिस अक्षर में समाई हुई है वो अक्षर है ऐं। तो इस मंत्र का रोज सुबह जप करना चाहिए। आप आराम से बैठ जाइए maa saraswati के सामने और ऐं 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 ऐसे करके आप चाहें तो जप कर सकते हैं, या कुछ भी लिखने पढ़ने के पहले अगर आप ऐं शब्द का प्रयोग करते हैं तो निश्चित निश्चित रूप से आपके ज्ञान में, आपकी विद्या में, आपकी बुद्धि में बढ़ोतरी होगी। सबसे पहले जानते हैं कि maa saraswati आखिर हैं कौन और maa saraswati की महिमा के बारे में हमारे पुराण, हमारे शास्त्र क्या कहते हैं। देखिए, maa saraswati ब्रह्मा जी की पुत्री मानी जाती हैं, ब्रह्मदेव की पुत्री मानी जाती हैं। ऐसा मानते हैं कि maa saraswati ब्रह्मा जी के मन से प्रकट हुई हैं। maa saraswati विद्या और बुद्धि की देवी मानी जाती हैं, ज्ञान की देवी हैं, विद्या की देवी हैं और बुद्धि की देवी हैं।
इनकी पूजा से हर प्रकार का ज्ञान, कला, संगीत और वाणी का वरदान प्राप्त होता है। अगर आपको maa saraswati की कृपा मिल जाए तो मामला चाहे ज्ञान का हो, चाहे कला का हो, चाहे संगीत का हो, चाहे वाणी का हो, इन तमाम मामलों में वरदान मिलने की संभावना बन जाती है। जो लोग मंद बुद्धि हैं, जो लोग गूंगे हैं या बहरे हैं, ऐसे लोगों के लिए भी maa saraswati की पूजा विशेष लाभकारी होती है। अगर आपका बच्चा ही मान लिया छोटा है, मंद बुद्धि है, या उसको मूक बधिरता की समस्या है, गूंगा है, बहरा है, विद्या बुद्धि की उसको समस्या है, तो ऐसी दशा में निश्चित रूप से maa saraswati की पूजा से, maa saraswati की कृपा से लाभ होता है। ग्रहों में इनका संबंध बुध और बृहस्पति से माना जाता है। बुध का मतलब होता है बुद्धि और बृहस्पति का मतलब होता है ज्ञान। तो बुद्धि और ज्ञान को मिला करके जो कॉम्बिनेशन है बुध और बृहस्पति का, वो जोड़ा जाता है maa saraswati के साथ, वो माना जाता है maa saraswati से। तो maa saraswati वो देवी हैं, वो शक्ति हैं जिनकी पूजा से ज्ञान, विद्या, बुद्धि, कला, संगीत और वाणी का वरदान मिलता है। और इनकी पूजा करने से मूक लोगों को, गूंगे लोगों को, बधिर लोगों को जो सुन नहीं पाते हैं, उन लोगों को विशेष फायदा हो पाता है। अब ये जानते हैं कि maa saraswati की पूजा कैसे करेंगे, इनकी उपासना विधि क्या होगी। maa saraswati की पूजा वैसे तो पंचमी तिथि के दिन आप करें, लेकिन अगर आप चाहें तो रोज सवेरे भी maa saraswati की पूजा कर सकते हैं। हर महीने की पंचमी तिथि को इनकी विशेष पूजा होती है और जब वसंत की पंचमी आती है तो maa saraswati की अद्भुत पूजा होती है, उसको वसंत पंचमी कहा जाता है। तो वैसे तो आप चाहें तो रोज इनकी पूजा करें, नहीं तो हर महीने की पंचमी तिथि को maa saraswati की पूजा करना फलदायी होता है। सफेद कमल पर बैठी हुई वीणा धारिणी maa saraswati का स्वरूप सर्वोत्तम माना जाता है। सफेद कमल के फूल पर बैठी हुई हैं, हाथ में उनके वीणा है और चारों तरफ उनके जल है, जल के बीच से प्रकाश के रूप में प्रकट हुई हैं। ऐसी maa saraswati का जो स्वरूप है, जो रूप है, वो सर्वोत्तम माना जाता है। सफेद या पीले वस्त्र धारण करके इनकी पूजा करनी चाहिए। या तो श्वेत वस्त्र पहनिए जो ज्ञान को अपनी तरफ आकर्षित करता है, या पीले वस्त्र पहनिए जो विद्या बुद्धि को प्रबल करता है। तो सफेद या पीले वस्त्र पहन करके इनकी पूजा करना सबसे ज्यादा बेहतर होता है।
पूजा में सफेद या पीले फूल अर्पित करें उनको, वो बहुत अच्छा होगा। और हलवे का या मेवे का भोग इनको लगाना चाहिए। आप चाहें तो सफेद मिठाई का भोग भी लगा सकते हैं, नहीं तो हलवे का या मेवे का भोग लगाना maa saraswati की पूजा के लिए बेहतर होगा। इसके बाद maa saraswati के मंत्रों का जप करना चाहिए स्फटिक की माला से। सफेद स्फटिक की माला से maa saraswati के मंत्रों का जप करना सबसे ज्यादा फलदायी होता है, सबसे ज्यादा लाभकारी होता है। अब ये जानते हैं कि विद्या बुद्धि का अगर लाभ चाहिए, कंसंट्रेशन का फायदा चाहिए, या कोई कंपटीशन देना चाहते हैं, कंपटीशन में फायदा चाहिए, अगर आपको विद्या बुद्धि को बढ़ाना है, अपनी एकाग्रता को बढ़ाना है, अपने कंपटीशन को बढ़ाना है, तो उसके लिए आप कैसे maa saraswati की पूजा करेंगे कि आपको विद्या बुद्धि का फायदा हो, आपका कंसंट्रेशन अच्छा हो, अगर किसी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हो तो उसमें लाभ हो, इसके लिए कैसे उपासना करेंगे? सोमवार या बुधवार का व्रत रखिए। सोमवार या बुधवार का व्रत रखना इस मामले में बहुत फायदेमंद होता है। रोज सवेरे सरस्वती वंदना या सरस्वती मंत्र का जप करें। उनकी वंदना है या कुंदेन्दु तुषार हार धवला या शुभ्र वस्त्रावृता, ये इनकी वंदना है। तो चाहें तो सरस्वती वंदना का यानी या कुंदेन्दु तुषार हार का या तो इसका पाठ करें और नहीं तो सरस्वती मंत्र का जप करें। मंत्र होगा ओम ऐं सरस्वत्यै नमः। ओम ऐं सरस्वत्यै नमः, इस मंत्र का रोज सवेरे 108 बार जप करेंगे। और जब इस मंत्र का जप करेंगे तो मांसाहार का यानी नॉन वेजिटेरियन फूड का प्रयोग करना बिल्कुल बंद कर देंगे, तभी इस मंत्र जप करने का आपको फायदा मिल पाएगा। तो अगर आपको शिक्षा प्रतियोगिता में फायदा चाहिए, कंसंट्रेशन को बेहतर करना है, तो रोज सवेरे स्नान करके maa saraswati की पूजा कीजिए और ओम ऐं सरस्वत्यै नमः इस मंत्र का जप कीजिए। अब जो लोग मूक हैं, बोल नहीं पाते, जो लोग बधिर हैं, सुन नहीं पाते, मूक बधिर हैं, ऐसे लोगों के लिए क्या उपाय किया जाए, maa saraswati से कैसे कृपा पाई जाए कि मूक बधिर लोगों को फायदा हो। मान लिया आपका बच्चा मूक बधिर है या घर में कोई और मूक बधिर है, तो उसके लिए घर में नील सरस्वती स्तोत्र का पाठ कराइए।
या खुद रोज सवेरे नील सरस्वती स्तोत्र का पाठ कीजिए और सामने एक पात्र में जल भर के रख लीजिए। जब आप नील सरस्वती स्तोत्र का पाठ उस जल के सामने करेंगे तो वो जल अभिमंत्रित हो जाएगा। इस जल का पान उस मूक बधिर व्यक्ति को सुबह शाम करवाइए और नहीं तो एक मंत्र पढ़िए, ओम नमः भगवती वदवद वाग्देवी स्वाहा। ओम नमः भगवती वदवद वाग्देवी स्वाहा। ये मंत्र पढ़ करके सामने जल रख लीजिए। ये मंत्र 108 बार पढ़िए और इस जल को जिसको भी जो भी मूक बधिर है उसको पीने के लिए दीजिए। ऐसा करने से मूक और बधिर लोगों की समस्या में सुधार होता है। और सलाह लेकर के, किसी विद्वान ज्योतिषी से परामर्श लेकर के मूक और बधिर लोगों को पन्ना या पीला पुखराज में से किसी एक चीज को धारण करवाइए, उससे भी लाभ होगा। और इन उपायों के अलावा मूक और बधिर लोगों का हाथ लगवा करके, हाथ से स्पर्श करवा करके प्रत्येक बुधवार को हरी वस्तुओं का दान करवाएं तो बहुत अच्छा होगा। और यहां भी मांसाहार का सेवन बिल्कुल बंद कर दिया जाएगा, नॉन वेजिटेरियन फूड नहीं खाया जाएगा, क्योंकि अगर एक तरफ आप maa saraswati के मंत्र जपेंगे या मंत्र से पूरित जल का पान करवाएंगे तो साथ में नॉन वेज फूड का प्रयोग नहीं किया जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अगर ऐसा किया जाए तो जो लोग मूक हैं या जो लोग बधिर हैं, निश्चित रूप से उनके गूंगेपन में, उनके बहरेपन में सुधार होता है। साथ में दवाई कराइए चिकित्सक की, और चिकित्सक की दवाई कराने के अलावा ये उपाय करिए, निश्चित रूप से लाभ होगा। आप चाहते हैं कि आप अच्छी वाणी बोलें, आपकी वाणी सशक्त हो, आप बढ़िया तरीके से बोल सकें, तो ऐसी दशा में maa saraswati की उपासना कैसे करेंगे, कैसे उनकी पूजा करें कि आपकी वाणी ताकतवर हो जाए, आप जब बोलें तो बड़ा प्रभावशाली हो, आपकी वाणी में शक्ति आए, आपके बोलने का तरीका बहुत अच्छा हो जाए। उसके लिए कैसे बोलेंगे कि maa saraswati की कृपा आपको मिले, आप अच्छा कैसे बोल पाएंगे? सफेद कमल पर बैठी हुई maa saraswati का एक चित्र स्थापित करें या उनकी एक मूर्ति स्थापित करें। सफेद कमल के फूल पर बैठी हुई maa saraswati का एक चित्र या इनकी एक मूर्ति स्थापित करें। उनके सामने बैठ करके ऐंग मंत्र का गंभीरता से उच्चारण करें। ऐंग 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 ऐसे करके गंभीरता से ऐंग मंत्र का उच्चारण करें। और जब उच्चारण करें तो ज्ञान मुद्रा का प्रयोग करें, यानी अंगूठे से पहली उंगली को मिला लें, बाकी तीनों अंगुलियां सीधी रहेंगी। ज्ञान मुद्रा में अपना हाथ करके तब इस मंत्र का जप करें। और स्फटिक की एक सफेद स्फटिक की माला ले आएं, उसको अपने गले में आप धारण कर लें maa saraswati को अर्पित करने के बाद। तो अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें, अगर आप maa saraswati के सामने बैठ करके ऐंग मंत्र का जप करना शुरू करें तो इससे आपकी वाणी की, आपके ज्ञान की, आपके विद्या की, आपकी बुद्धि की शक्ति बढ़ती चली जाएगी और निश्चित रूप से आपको इस मंत्र के जप से फायदा होगा। और गले में जो स्फटिक की माला पहनेंगे आप, वो रात में निकाल देंगे, अगले दिन सुबह उठ करके नहा करके फिर दिन भर पहने रहेंगे। तो रात में सोते समय माला गले से निकाल दीजिएगा, लेकिन वैसे सफेद स्फटिक की माला अगर आप गले में धारण करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जो लोग कलाकार हैं, जो लोग कला के क्षेत्र से, संगीत के क्षेत्र से संबंध रखते हैं, अच्छा लिखना चाहते हैं या कला संगीत के क्षेत्र में सफलता चाहते हैं, ऐसे लोगों को भी नियमित रूप से maa saraswati की पूजा करनी चाहिए। कला के क्षेत्र में, संगीत के क्षेत्र में, गायन वादन के क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलती है अगर वो maa saraswati की पूजा करें तो। मान लिया किसी माता-पिता का बच्चा पढ़ता नहीं है, छोटा बच्चा है, पढ़ाई में डिस्टरबेंस करता है, पढ़ता नहीं है, स्कूल से शिकायत आती है, लिख नहीं पाता, अपनी बात को रख नहीं पाता क्लास में, यानी पढ़ लिख नहीं पाता है, तो ऐसी दशा में क्या करेंगे? ऐसी दशा में माता या पिता में से कोई एक व्यक्ति रोज सवेरे maa saraswati की पूजा करेगा। सामने एक पात्र में, एक कटोरी में सफेद मिठाई या सफेद बताशा या चीनी या कोई मेवा रख लेगा और उसके बाद ओम ऐं सरस्वत्यै नमः, ओम ऐं सरस्वत्यै नमः इस मंत्र का 108 बार जप करेगा और उसके बाद जो सामने प्रसाद रखा हुआ था उस प्रसाद को अपने बच्चे को खाने के लिए देगा। अगर ऐसा किया जाए तो निश्चित रूप से लाभ होने की संभावना बन जाती है, आपके बच्चे की एकाग्रता बेहतर हो जाती है, आपके बच्चे को कंसंट्रेशन का फायदा मिलता है और आपके बच्चे की शिक्षा की मुश्किलें दूर हो जाती हैं। आप चाहें तो एक चांदी के लॉकेट पर ऐंग लिखवा लें, ऐंग, और ऐंग लिखवा करके चांदी के लॉकेट पे इसको लाल धागे में अपने बच्चे के गले में पहना दें। ऐसा करने से भी आपके बच्चे की एकाग्रता, आपके बच्चे की शिक्षा, आपके बच्चे की पढ़ाई, ये तमाम चीजें बेहतर होती चली जाएंगी।